अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ चिकन कटलेट्स बनाने की रेसिपी। चिकन कटलेट्स तो आपने बहुत दफ़ा बनाया होगा, लेकिन आज जो मैं तरीक़ा बताने वाली हूँ चिकन कटलेट्स बनाने का, ये बहुत ही आसान है और बहुत ही टेस्टी बनता है। तो चलिए चिकन कटलेट्स की इस आसान सी रेसिपी को फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें यहाँ पे एक पैन ले लेना है और पैन जब हमारा अच्छे से गर्म हो जाए तो हम इसमें एक टेबल स्पून तेल ऐड कर देंगे। और तेल जब हमारा गर्म हो जाए तो हम इसमें आधा टीस्पून डाल देंगे ज़ीरा। हल्का सा इसको क्रैकल कर लेंगे और फिर इसी के साथ हम प्याज ऐड कर देंगे। मैंने एक यहाँ पे प्याज ली थी, इसे बारीक चॉप कर ली है, तो इसे हम हल्का फ्राई कर लेंगे। तो प्याज को हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस हल्का सा सॉफ्ट होने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारी प्याज जो है वो सॉफ्ट हो चुकी है। और अब हम ऐड करेंगे अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट। मैंने एक इंच का अदरक लिया था और दो से तीन हरी मिर्च मैंने इस तरह से इसे दरदरा सा कूट लिया है, तो इसे भी हम ऐड कर देंगे और अपने प्याज के साथ अच्छे से भून लेंगे। और अब इसमें हम ऐड करेंगे अपना श्रेड किया हुआ चिकन। चिकन को मैंने सिंपली नमक और काली मिर्च डालकर बॉईल कर लिया था और जब हमारा चिकन जब अच्छे से उबल गया है तो मैंने इसके रेसे रेसे अलग कर लिए हैं, तो इसे भी हम ऐड कर देंगे। 200 ग्राम मैंने चिकन लिया था, तो अब हम इसे अच्छे से भून लेंगे। लो फ्लेम पे हमें इसे भून लेना है एक से दो मिनट तक। तो इसे दो मिनट भूनने के बाद हम यहाँ पे उबले हुए आलू ऐड कर देंगे। तो मैंने तीन आलू लिए थे और इसे मैंने उबाल लिए हैं अच्छे से, उबाल के मैंने इसे मैश कर लिया है। तो आप इस तरह से उबाल लीजिएगा और इसे अच्छे से मैश कर लीजिएगा। तो अब हम आलू को अपने चिकन के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने हाफ़ टी स्पून के करीब नमक ऐड कर दिया है। मैंने चिकन उबालते टाइम भी नमक ऐड किया था, तो इसलिए मैंने थोड़ा कम नमक ऐड किया है। और हाफ़ टी स्पून के करीब हम यहाँ पे कुटी हुई लाल मिर्च ऐड कर देंगे और वन बाय फोर टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे और आधा टीस्पून हम काली मिर्च का पाउडर ऐड कर देंगे और हाफ़ टी स्पून हम चाट मसाला ऐड कर देंगे और आधा नींबू का रस हम ऐड कर देंगे और इन सभी को हम अपने चिकन के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। तो अब इन सभी को हम मिक्स करते हुए इसे लो फ्लेम पे एक से दो मिनट तक हम पका लेंगे। तो यहाँ पे हमारा ये जो मिक्सचर है वो रेडी है। तो अब हम गैस को ऑफ़ कर देंगे और इसमें हम थोड़ी सी हरी धनिया ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे ठंडा कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा मिक्सचर जो है वो ठंडा हो चुका है। तो अब हम इसके कटलेट्स बनाएंगे। तो आप अपने हिसाब से इसकी साइज़ रख सकते हैं, जितना बड़ा आपको बनाना है, छोटा बड़ा। तो इस तरह से हमें सभी कटलेट्स बनाकर रेडी कर लेना है।
तो यहाँ पे मैंने सभी कटलेट्स बनाकर तैयार कर लिया है। तो ये जो हमारा मिक्सचर है, इसमें आराम से बारह से तेरह कटलेट्स बन सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसे बना लिया है। तो अब यहाँ पे मैंने जो है कोटिंग की तैयारी कर रखी है। तो यहाँ पे हमें एक अंडा ले लेना है और उसमें हम दो टेबल स्पून दूध ऐड कर देंगे। इससे अंडा थोड़ा सा डाइल्यूट हो जाता है तो अच्छा रहता है, ये बहुत ज़्यादा मोटी लेयर नहीं आती इसकी। और इधर मैंने ब्रेड क्रम्स तैयार करके रखा है तो हम एक कटलेट लेंगे और अपने अंडे के मिक्सचर में इस तरह से डीप करेंगे और ब्रेड क्रम्स में हम इसे कोट कर लेंगे इस तरह से। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे सभी कटलेट्स को कोट कर लिया है। तो आप इसे चाहें तो फ्रीज़ भी कर सकते हैं। तो सिंपली किसी भी एयर टाइट कंटेनर में या फिर ब्लॉक बैग में आप इसे डालिए और फ्रिज कर लीजिए तो आप आराम से इसे पंद्रह से बीस दिन बाद भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब हम अपने कैटलेस को फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने मीडियम फ्लेम पे तेल गरम होने रख दिया था थोड़ा सा। मैं इसे शैलो फ्राई कर रही हूँ, आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो हमें एक एक कैटलेस को इसमें ऐड कर देना है और इसे हम मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। क्योंकि इसमें सब कुछ पहले से ही पका हुआ है, हमें इसे पकाना नहीं है। सिंपली हमें इसे गोल्डन ब्राउन होने तक इसे फ्राई कर लेना है, क्रिस्पी होने तक। तो अब हम इसके साइड को चेंज कर देंगे इस तरह से और दूसरी साइड भी हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा कटलेट जो है बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुका है और बहुत अच्छा इसमें कलर आया है। तो अब हम इसको निकाल लेंगे और इसी तरह से हम बाकी के कटलेट्स भी फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारे चिकन कटलेट्स जो है वो बनकर तैयार हो गए हैं और बहुत ही ज़बरदस्त इसका टेस्ट आता है। तो अब मैं इसे अंदर से भी दिखाती हूँ। ये देखिए बहुत ही ज़बरदस्त ये हमारे कैटलेट्स बनकर तैयार होते हैं और आपने देखा इसे बनाना भी बहुत ही आसान है और मैंने इसे बहुत इजी वे में बनाया है ताकि आपके लिए कटलेट्स बनाना आसान हो जाए। तो आप इसे एक दफ़ा ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यमी बनकर तैयार होता है ये। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और फैमिली फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।